जय जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल पे। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वक्फ बोर्ड के बारे में। अगर वक्फ बोर्ड के बारे में अगर नहीं सुने हैं तो आज की इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाला है कि वक्फ बोर्ड होता है क्या, इसके लाभ क्या है, इसके हानि क्या है और यह किसका संगठन है। मुद्दे को हम डिटेल में बात करेंगे और थोड़ी सी आपको जानकारी दे दें। वक्फ बोर्ड है जो इंडियन रेलवे और भारतीय सेना के बाद तीसरे नंबर को सबसे ज़्यादा ज़मीन वाला वक्फ बोर्ड है और यह एक मुस्लिम संगठन है और इंडिया में सबसे ज़्यादा तीसरे नंबर का जो ज़मीन है इसी के पास है, इंडियन आर्मी और इंडियन रेलवे के बाद। तो सोच सकते हो, तो इसका इतिहास हम डिटेल करने वाले हैं इस वीडियो में। तो जितने भी सच्चे सनातनी हैं इस वीडियो को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो हमारा ज़मीन है इस वक्फ बोर्ड के ज़मीन से बच जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जय जय श्री राम दोस्तों। बोर्ड का इतिहास बहुत पुराना है, उन्नीस सौ चौवन की बात है जब भारत में पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे तो उस समय वक्फ बोर्ड आया था और उन्नीस सौ चौंसठ में इसको जाकर केंद्र में पारित करा दिया गया था और पूरे भारत में यह नियम लागू कर दिया गया था कि वक्फ बोर्ड का जो नियम है वो हर देश के कोने-कोने में लागू होगा। तो क्या इसका कानून है, चलिए हम बात करते हैं।
हमारी ज़मीन पे कोई ज़बरदस्ती कब्जा कर रहा है।
अच्छा कौन है?
सर कोई वक्फ बोर्ड का बोर्ड लगा हुआ था और हमारे खेत पे मजार बना रखी है उन्होंने।
उन्होंने अवैध रूप से हमारी जमीन पर कब्जा किया हुआ है और हम उन्हीं के पास जाकर अर्जी लगाएँ।
लड़ने का शौक है ना तो पुरानी सरकार से लड़ो जिन्होंने कानून बनाया है। और आपका तो एक जमीन का टुकड़ा है। तमिलनाडु में बीस गांव की जमीन और डेढ़ हजार साल पुराना जो मंदिर है ना, वो भी इसी वक्फ ने हथियार रखा है।
बोर्ड एक ऐसा संगठन है जिसमें आपके ज़मीनों पर अधिकार करता है। आपके पास उसका दस्तावेज है या नहीं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब उसके अधीन में आ जाता है तो आपको केट, केस कोर्ट जाने से कोई फ़ायदा नहीं। वक्फ बोर्ड का एक कोर्ट है, वहाँ पे जाके और उसी से बात करिए कि हमारा ज़मीन पूरा डॉक्यूमेंट्स उसको दीजिए, तब जाकर वह आपको वो खेत या जितना ज़मीन है वो देगा वो नहीं देगा उस पर डिपेंड करता है।
के
अनुसार भारत में जो वक्फ बोर्ड का ज़मीन है वो तेरह सालों में दुगना हो गया था। तो इसी प्रकार से आपको ज़मीन पर है वो वक्फ बोर्ड आपका अधिकार कर लेगा, वो अपना अधिकार कर देगा कि यह ज़मीन हमारा है और आप नाक रगड़ते रह जाइएगा। पूरा डॉक्यूमेंट्स आपको कोई अदालत में नहीं जाना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा वक्फ बोर्ड के अदालत में। वही आपको उसका जो नियम है उसी अनुसार वो आपको ज़मीन देगा या नहीं देगा उस पर डिपेंड करता है।
हज़ार नौ में वक्फ
बोर्ड के पास चार लाख एकड़ ज़मीन था और तेरह वर्षों में उसके पास आठ लाख एकड़ ज़मीन हो चुका है। तो आप सोच सकते हैं किस तरह से इसका जो ज़मीन है वो वृद्धि हो रहा है, चाहे तो आपका संपत्ति हो या सरकारी संपत्ति हो या किसी का प्राइवेट संपत्ति है, या तो जिसको बोलते हैं आम आम ज़मीन होता है ना, उसी को पब्लिक प्रॉपर्टी पर भी अपना अधिकार कर लेता है। जैसे अवैध मज़ार बना दिया, वहाँ पे मज़ार बना दिया और वहाँ पे उसको घेर लिया गया, तो भी इसी के अधीन और वक्फ बोर्ड के अधीन आ जाता है। आपने देखा होगा बीते चार पाँच वर्षों में कि आपके गाँव में भी अगर हुआ होगा तो देखे होंगे कि पूरा बाउंड्री मारा गया है उसको, जो मस्जिद है या मज़ार वहाँ बनाया गया उसके चारों तरफ बाउंड्री कर दिया गया है। ये आप ध्यान से देखिएगा, अगर नहीं किया हमारे गांव में किया गया है, हमारे आसपास के शहरों में भी। तमिलनाडु में एक हिंदू बहुल गांव था, उसको पूरी तरह से वक्फ बोर्ड ने कहा था कि यह पूरा जो गांव है वो हमारे अधीन आ गया।
किया गया है।
हिंदू बहुल गांव को भी वह कहा कि हमारा पूरा ये ज़मीन है, यहाँ पे हमारा अधिकार है। और साथ ही साथ वहाँ पे पंद्रह सौ पुराना मंदिर था, उस पर भी वह अधिकार कर दिया था। तो आप सोच सकते हैं किस तरह का खेला हमारे देश में चल रहा है। वक्फ बोर्ड पर एक नई मूवी आने वाली है, उसके बारे में भी हमसे आपसे मिलेंगे और पर बात करेंगे। आपको जो राय है आप कमेंट कर सकते हैं और जो भी बोलना चाहते हैं आप कमेंट में बता सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहें हमारे चैनल पे। जय जय श्री राम, हर हर महादेव।